ओम श्री सद्गुरुदेव भगवान की जय। जय गुरु पदयम भुजय अनुरागी, ते लोकहूँ बे दहूँ बड़ भागी। पापी हूँ जाकर नाम सुमीरी है, सुमिरी सुमिरी भव सागर तरी हैं। सज्जनों, मन में एक प्रश्न उठता है कि जब <clears throat> माता सीता का स्वयंवर हो रहा था, माता सीता ने भगवान देवादिदेव महादेव भोलेनाथ का शिव धनुष का स्थान परिवर्तन एक दूसरे जगह पर कर दिया था, एक जगह से दूसरे जगह पर उठा के उन्होंने रख दिया था। तब माता सीता के पिता श्री जनक जी ने, जो बिहार में ही है, अब नेपाल में पड़ता है जनकपुर, कुछ स्मृतियां बिहार में भी हैं, कुछ स्मृतियां जनकपुर में हैं। तो जनक जी ने यह मन में प्रण ठान लिया कि जो भी इस शिव धनुष को तोड़ेगा उसी से मैं अपनी पुत्री सीता का विवाह करूंगा। तो पूरे राजाओं को उन्होंने निमंत्रण दे दिया, परंतु दशरथ जी को उन्होंने निमंत्रण नहीं दिया। दशरथ जी भी तो उस जगह के कहीं न कहीं अयोध्या नगरी के राजा थे, चक्रवर्ती सम्राट थे। लेकिन जब वे द्वीप द्वीप के भूपति नाना, आए सुनि हम जो पन उठाना, देव दनुज धरि मनुज शरीरा, विपुल वीर आए रणधीरा। जब द्वीप द्वीप के राजाओं को उन्होंने निमंत्रण पत्र देकर बुलाया तो दशरथ जी को क्यों नहीं बुलाया? दशरथ जी को भी बुलाते, क्योंकि दशरथ जी भी तो राजा ही थे, उनको निमंत्रण क्यों नहीं भेजा? मन में स्वाभाविक प्रश्न उठता है। बाद में जो कि दशरथ ही उनके समधी बने, वो तो गुरु विश्वामित्र जी की कृपा से राम जी वहां गए, कोई निमंत्रण तो दशरथ जी को गया नहीं था। तो आखिर में जनक जी सबको निमंत्रण दिए, दशरथ जी को निमंत्रण क्यों नहीं दिया उन्होंने? कोई तो कारण रहा होगा। तो आइए इसी परिप्रेक्ष्य में हम लोग थोड़ी चर्चा करते हैं।
एक बार की बात है कि जनक जी और इंद्र, सभी देवता इंद्रलोक में, देवलोक में, स्वर्गलोक में बैठे हुए थे। वहां पर शनि देव भी बैठा हुआ था। तो कुछ ऐसी चर्चा चल रही थी, कोई प्रश्न का ऐसा समाधान चल रहा था जिसमें सब देवता उत्तर नहीं दे पाए, यहाँ तक कि शनि देव भी नहीं दे पाया। जनक जी ने समुचित उत्तर दिया, सब देवता का मुंह नीचे हो गया। शनि देव को उत्तर देना था, शनि देव भी नहीं दे पाया। तो शनि देव को लगा कि ये मेरा अपमान यहाँ पर जनक जी ने कर दिया। तो <clears throat> जनक जी से वो बदला लेने के लिए जनकपुर में गया। तो जनकपुर में राजा जनक की बहुत ही सुंदर एक फुलवारी थी। वहां पर कभी-कभी राजा जनक जाते थे। उसी फुलवारी में माता सीता फूल भी तोड़ने गई थी और गौरी का मंदिर भी था उसी में। वो उनकी अपनी निजी फुलवारी थी जनक जी की। तो शनिदेव गया तो पता लगाया कि सबसे प्रिय क्या है जनक का यहाँ। तो लोगों ने बताया ये फुलवारी ही सबसे प्रिय है, प्राणों से भी प्रिय फुलवारी को मानते हैं। तो फुलवारी के ऊपर से गया और तिरछी नजर करके ताक दिया, पूरी फुलवारी कोयला हो गई जर के, घास करिया जैसे आग लगी रहे, कुछ भी नहीं बचा। राजा जनक को पता चला। इधर शनि सोचा कि मैं तो बदला ले लिया, मेरा इसने बेइज्जती किया, मैं भी इसके प्रिय चीज को नष्ट कर दिया, बदला ले लिया। जनक को पता चला, जनक जी आए, देखे तो इतनी प्रिय फुलवारी थी, सात दिन तक बेचारे एकदम अन्न जल ग्रहण नहीं किए, चिंतित थे। तो फिर मन में विचार आया कि गुरु महाराज के पास चलते हैं, याज्ञवल्क्य ऋषि के पास, गुरु महाराज से पूछ लेंगे, कोई न कोई समस्या का समाधान मिल जाएगा। क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति के जीवन में गुरु होना अनिवार्य है। जब आपके जीवन में घनघोर समस्या आ जाए, चारों तरफ रास्ते बंद हो जाएं, तो सदगुरु महापुरुष के शरण में जाने पर कोई न कोई रास्ता अवश्य खुलता है।
जे गुरुपद अम्बुज अनुरागी, ते लोकहु वेदहु बड़ भागी। पापी हूँ जाकर नाम सुमिरी हैं, सुमिर सुमिर भव सागर तरी। वह लोक और वेद में बड़भागी है जिसको गुरु हैं। तो गुरु महाराज के पास गए। गुरु महाराज ने कहा, राजन, चिंता क्यों हो? उन्होंने कहा, ऐसा ऐसा गुरुदेव शनि देव ने कर दिया, जल के मेरी फुलवारी भस्म हो गई, सात दिन से बेचैन हूँ, बड़ी प्रिय थी। गुरु महाराज ने कहा, अरे भाई, आ ब्रह्म भुवना लोकाह पुनरावर्तिनो अर्जुना, जो कुछ भी है सब पुनरावर्ती है। आज जैसा दिख रहा है कल वैसा नहीं दिखेगा। जनक, आप तो ज्ञानी हो। बोले, गुरुदेव बड़ी प्रिय थी, कोई उपाय अगर हो जाए तो बड़ी कृपा होगी। गुरु महाराज ने कहा, उपाय तो है, कच्चा मिट्टी का घड़ा हो और कच्चा धागा हो। कच्चा धागा जो पूजा पूजा पाठ में लपेटा जाता है, हाथ होत में भी लोग पहनते हैं पतला कच्चा धागा, और उसी कच्चे धागे में घड़े को बांधकर उसी फुलवारी के कुएं में से जो पानी निकाल करके उस पानी को छींट देगा घड़े से निकाल के उस पूरे फुलवारी में, तो आपकी फुलवारी जनक वैसे ही हो जाएगी जैसे पहले थी। तो जनक ने सभी को निमंत्रण दे दिया, जितने भी उधर के तपस्वी ऋषि मुनि राजा महाराजा सबको निमंत्रण दे दिया। सब कोई आए, कोई घड़ा बांधते ही समय फूट जाए कि कोई अंदर पानी में डाले ऐसे ऐसे हिलावे तबे घड़ा फूट जाए। कच्चा घड़ा मिट्टी का, कच्चा धागा, कोई का धागे टूट जाए। कोई भी साधु संत राजा महाराजा बलवान वीर रणधीर कोई भी नहीं पानी निकाल पाया। जनक चिंतित हो गए। गुरुदेव से कहा, गुरुदेव कोई निकाल ही नहीं पाया। बोले, किसको किसको बुलाए थे, लाओ चिट्ठी। तो गुरु महाराज ने सबका नाम पढ़ा। बोले, इसमें दशरथ का तो नाम ही कहीं नहीं है, दशरथ को क्यों नहीं बुलाया? दशरथ को बुलाओ, क्योंकि दशरथ बहुत धर्म धुरंधर राजा हैं, इंद्र भी उन्हें आधा सिंहासन देता है, उनको बुलाना चाहिए, उनको तो तुमने बुलाया ही नहीं।
तो जनक जी ने कहा हाँ गुरुदेव, वो तो छूट गए। तब दूत को बुलाया और एक चिट्ठी तैयार किया कि जनक जी ऐसे ऐसे कुएं से कच्चा धागा से पानी निकालना है, फुलवाड़ी में छींटना है, इतने इतने राजा, इतने इतने ऋषि मुनि सब लोग आए, कोई ने नहीं निकाल पाया, अब आप बचे हो, आप आओ निकालो, जनक जी का यह निमंत्रण स्वीकार करो। ऐसा लिखा हुआ पत्री दूत लेके आया, सभा में दशरथ जी को दिया। दशरथ जी ने पढ़ा। दशरथ जी बोले, जब इतने बड़े बड़े ऋषि मुनि वीर बड़े बड़े राजा आए, कच्चे धागे से पानी नहीं निकाल पाए, तो हम कैसे निकाल पाएंगे? और अगर नहीं जाते हैं तो लोग यह कहेगा जनक पीठ पीछा, जनक कहेगा कि दशरथ पीठ पीठा कर लिया, उसको बल नहीं है, धर्मात्मा नहीं है। और कहीं अगर सूता से पानी नहीं निकाल पाए तो जो हमारा धर्मात्मा होने का नगर बस्ती में एक यश है वह अपयश में बदल जाएगा। लोग कहेंगे ओ बड़ा धर्मात्मा बनते थे, इनसे भी नहीं निकला, अब बेचारे क्या करें। वह पोह में मच गए, चिट्ठी ले ली, आए तकिया के नीचे चिट्ठी रख के सो गए। रोज कौशल्या माता खाना लेके जाएं, फिर खाना लेके वापस रख दें। चिंता में दशरथ जी खाना खैबे नहीं कर रहे थे। सात दिन बीत गया तो दशरथ जी का जो मेस्तर था, मेस्तर माने डोम, पहले राजा महाराजा के मेस्तर होते थे, पैखाना वगैरह जो भी घर का साफ सफाई इत्यादि होता था उसको साफ करता था, शौचालय इत्यादि। तो वह मेस्तर आकर के रानी से कहा, कौशल्या माता से कि रा, राजा साहब इतना चिंतित क्यों हैं, सात दिन से उन्होंने खाना नहीं खाया है, हम उनसे मिलना चाहते हैं, क्योंकि <clears throat> मेरे राजा अगर दुखी रहेंगे तो मैं नगर में रहूं यह धिक्कार है। तो कौशल्या माता ने कहा ठीक है चलो मिलवाती हूँ। आए जब दशरथ ने कहा भाई तुम्हारा क्या काम, तुम क्यों आए हो? बोले महाराज आपका दुख हमसे देखा नहीं जा रहा है, आप सात दिन से भूखे हैं। तो दशरथ ने कहा मैं भूखा हूं ये तुम कैसे जान लिया? बोले हुजूर जब से मैं पैदा लिया हूं मेरा बाप दादा मेरे बाबूजी भी कुछ वर्षों तक, मैं पचास बरस से आप जो खाते हैं थाली में जितना छूटा रहता है वही मैं खा के पेट भरता हूँ। सात दिन से आपकी थाली जस की तस जाती है और हमको कुछ मिलता ही नहीं, तो मैं जान गया कि सात दिन से आप नहीं खाए हैं, सात दिन से आप भी भूखे हो, सात दिन से मैं भी भूखा हूँ। जब से जन्मा हूँ, खाने लायक हुआ हूँ, तब से पिताजी भी आपका जूठा खाए, हमको खिलाए, और तब से मैं आपका जूठा खा रहा हूँ। आपका जो बचता है वही प्रसाद समझ के मैं खाता हूँ, इसलिए मैं जान गया। तो महाराज आप चिंतित क्यों हैं, आपके चिंता का कारण क्या है? आज तक तो मैं अपने पचास वर्ष के जीवन काल में दशरथ को इतना चिंतित नहीं देखा, क्योंकि सुरपति बसई बाहुबल जाके, नरपति रहई सकल रुख ताके। आप देवताओं को भी परास्त किए हैं, सारे राजा आपके अधीन हैं, आप चक्रवर्ती हैं, कभी भी आपको इतना मैं दुखी नहीं देखा, क्या बात है? तो वही चिट्ठी जो जनक जी की आई थी उसको दिखा दी। चिट्ठी पढ़ा, बोले बस महाराज इतनी सी बात है, पानी कच्चे घड़े और कच्चे धागे से निकालना है और आप इतनी सी बात है, और इतने की चिंता के लिए आप अभी तक खाना नहीं खाए। अरे बोले नीचे देखो, बड़े बड़े ऋषि मुनि, बड़े बड़े वीर धर्म रणधीर नहीं निकाल पाए। बोले मैं निकालूंगा, पहले आप खाना खाइए। तो आप खाना खाइए, निश्चिंत राजपाट भेजिए और मुझको भेजिए। बोले अरे नहीं निकाल पाएगा तो मेरा यश बद, बदनाम हो जाएंगे हम। बोले उसका चिंता आप छोड़ दीजिए, पहले खाना खाइए। दशरथ जी खाना खाए, वो भी खाना जो छोड़े अपना अपनी थाली में लेके खाया। उसके बाद वो गया जनकपुर। जनकपुर गया तो मंत्रियों से, पहरेदारों से कहा कि मैं राजा दशरथ का मेस्तर हूं और मैं चैलेंज स्वीकार किया हूं जनक का, मैं कच्चा घड़ा से सूता से पानी निकालूंगा। तो मंत्री सब गुस्सा गए, पहरेदार बोले ये दशरथ ने हमारे महाराज का अपमान किया है, भला बताइए बड़े बड़े ऋषि मुनि नहीं निकाल पाए और दशरथ भेज रहा है एक मेस्तर को। दशरथ ने अपमान किया मेरे राजा का, अपने आना चाहिए तो मेस्तर को भेज रहा है निकालने के लिए। तब जनक तक बात पहुंची तो जनक जी आए। तो मेस्तर ने कहा कि महाराज वाद विवाद में समय नष्ट न किया जाए, मैं निकालूंगा और फुलवारी आपकी फिर से हरी भरी हो जाएगी। बोले चलो तो नहीं निकाल पाओगे तो मृत्यु दंड दूंगा और दशरथ का अपयश पूरे संसार में फैलेगा।
बोले चलिए आप उसकी चिंता मत कीजिए। गए, कच्चा घड़ा कच्चा सूता आ गया, पंद्रह सोलह फीट नीचे कुआं था, उसने कच्चा धागा बांधा घड़े में और भगवान का ध्यान कर कहा कि अगर मैं जन्म से लेके अभी तक हे परमात्मा सिर्फ दशरथ का जूठन खाया हो और मेरे अंदर राष्ट्रभक्ति, देशभक्ति, राजा की भक्ति हो तो इस घड़े में पानी आए और मैं ये फुलवाड़ी को हरा भरा कर दूं। छीट डाला कुआं में, पानी भी निकाल के बाहर रखा, छीट दिया, फुलवारी हरी भरी हो गई। सबने जयकारा लगाया। अब तो जनक का सर नीचा हो गया और दिल प्रसन्न हो गया। पूरे जनकपुर में दशरथ जी का धाक जम गया कि दशरथ जी का जब मेस्तर इतना धर्मात्मा है तो दशरथ जी कितने धर्मात्मा होंगे। पूरे जनकपुर के नर नारी चर्चा करने लगे। दशरथ जी का एक वर्चस्व वहां हो गया, सिर ऊंचा हो गया, क्योंकि अगर नौकर इस तरह का है, अच्छा काम करता है, पुत्र अच्छा काम करता है, गांव का कोई लड़का अच्छा काम करता है, देश का कोई वैज्ञानिक अच्छा काम करता है, तो उस राज्य के राजा का सिर तो ऊंचा होगा ही होगा। जैसे अभी चंद्रयान थ्री लॉन्च हुआ, चंद्रमा पर गया तो देश के जो राजा हैं उनका सिर ऊंचा हुआ, जनता का सिर ऊंचा हुआ, भारत का सिर ऊंचा हुआ। तो दशरथ का धाक पूरे जनकपुर में हो गया। तो उसी के बाद यह घटना घटी थी शिव धनुष की। शिव धनुष को माता सीता ने हटाया था। तो जब चिट्ठी लिखाने लगा सभी राजाओं को, तो दशरथ जी का नाम जान करके जनक जी नहीं लिखे, क्योंकि दशरथ जी को अगर चिट्ठी लिख के देते तो उनको मन में डर था कि दशरथ जी तो अपने आएंगे नहीं, कोनो मेस्तर वस्तर को भेज देंगे तो पता लगा वो धनुष तोड़ देगा तो सीता का विवाह मेस्तर से करना पड़ेगा, क्योंकि दशरथ का वर्चस्व तो एक बार उन्होंने देख लिया था। तो इसी कारण बस दशरथ को निमंत्रण जनक जी ने नहीं दिया था सीता स्वयंवर का। वह तो भगवान की महिमा थी कि ताड़का सुबाहु मारीच को मारने के लिए मांग करके विश्वामित्र राजा राम और लक्ष्मण को लाए थे।
और यहीं पर जब यज्ञ वगैरह पूर्ण हो गया तो घुमाने के उद्देश्य से और यज्ञ का निमंत्रण, धनुष यज्ञ का निमंत्रण आया हुआ था विश्वामित्र जी के पास। और जनक जी क्या जानते थे कि विश्वामित्र के पास दशरथ जी के ही दोनों बेटे हैं। और भगवान से विश्वामित्र ने कहा चलिए यज्ञ देखाइए। वहां गए तो संजोग विधि का विधान, माता सीता का विवाह लिखा हुआ था, आत्मा का परमात्मा से मिलन होना था, हो गया। ओम श्री सदगुरुदेव भगवान की जय।